Hello everyone friends, welcome back to top three world. Guys, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ पुराने सोफा कवर का बहुत ही अच्छा इस्तेमाल। तो उसके लिए देखिए मैंने सोफा कवर ले लिए हैं, मेरे पास इस तरीके के सोफा कवर थे। तो अक्सर सभी के पास होते हैं सोफा कवर, और सोफा कवर का जो फैब्रिक होता है काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता है और बहुत ही अच्छा होता है। तो वो पुराने भी हो जाए ना तो उसकी मजबूती कम नहीं होती है। कई बार कोई कोई थ्रेड निकल आते हैं, बस इतना ही, लेकिन ये बिल्कुल ख़राब नहीं हुए होते हैं। तो मैं इसी का इस्तेमाल कर रही हूँ, अगर आपके पास है तो आप भी ले लीजिए। तो देखिए इस तरीके की लेस मेरे इसमें लगी हुई थी, तो पहले मैं इसे निकाल दूँगी और साइड से थोड़ा सा मुझे ये टेढ़ा लग रहा था तो मैं इसे कट करके सीधा कर लूँगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे कट कर लिया है। अब यहाँ से हम मार्किंग करेंगे, तो मैं 16 इंच पर मार्क कर रही हूँ और साइड से जो भी एक्स्ट्रा है इसे कट करके निकाल दूँगी। इसके बाद देखिए जो रेडी पीस है उसका मेज़रमेंट मैं आपको दिखा दूँ तो 16 बाय सेकंड साइड से 22 इंच है। अब हमें 16 इंच है जिस साइड से उस साइड पर जिप अटैच करनी है, तो मैंने 16 इंच की जिप ले ली है। जिप को मेन कपड़े के ऊपर हमें उल्टा रखना है और फिर सिलाई करनी है। उसके बाद इस तरीके से देखिए हम जिप को सेकंड साइड पर टर्न कर लेंगे और फिर दूसरी साइड कपड़े की जिप के ऊपर रखकर इस तरीके से सिलाई करेंगे। अब यहाँ से हमें बीच से जिप को ओपन कर लेना है और जिप को देखिए हम इस तरीके से सेकंड साइड पर फोल्ड करेंगे, यानी कि रॉन्ग साइड पर हम इस तरीके से दबाएंगे इसे और यहाँ ऊपर भी हमें सिलाई कर लेनी है। सेम इसी तरीके से सेकंड साइड पर भी हम टॉप स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड पर इसी तरीके से सिलाई हो गई है। अब देखिए यहाँ पर हमें रनर ऐड करना है, तो यहाँ पर मैं आपको कैसे रनर ऐड करना है ये भी दिखा रही हूँ। आपको दोनों हिस्से में एक के बाद एक रनर को जाने देना है और फिर अच्छे से इसे खींच लेना है। एक बार रनर ऐड करने के बाद हम निकाल लेंगे और फिर से ऐड कर लेंगे। अब देखिए जो रेडी हिस्सा है इसे हम उल्टा कर लेंगे और इस तरीके से जिप को हमें थोड़ा सा बीच में नहीं रखना है, सेंटर में नहीं रखना है, ऊपर की साइड। तो 3.5 इंच पर मार्क करके आपको इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करके जिप को रखना है। तो इस तरीके से रेडी है। अब दोनों साइड से मैंने सिलाई कर ली है। अब यहाँ इसके कॉर्नर पर हम मार्किंग करेंगे, तो जो सिलाई की जगह है वो छोड़कर हमें मार्किंग करनी है, सिलाई से आगे 2.5 इंच पर और सेकंड साइड से भी 2.5 इंच पर। सेम तरीके से हम चारों कॉर्नर पर मार्किंग कर लेंगे। मार्किंग हो गई। इसके बाद देखिए इस तरीके से हमें इसे कट कर लेना है। तो ये मैंने इसे कट भी कर लिया है चारों कॉर्नर को। तो अब यहाँ पर हमें यहाँ जो दोनों साइड है वहाँ पर सिलाई बाहर ना आए, थ्रेड बाहर ना आए, उसके लिए देखिए हम इस तरीके से एक स्ट्रिप को अटैच करेंगे और सेकंड साइड पर टर्न करके यहाँ पर हम सिलाई कर लेंगे। तो ये पैक हो गया। इसके बाद देखिए जो बचा हुआ साइड से टुकड़ा था, कपड़ा था, वो हम लेंगे और एक बेल्ट हमें लेना है। तो ये देखिए मुझे 12 इंच का बेल्ट चाहिए, तो इस तरीके से 12 इंच की स्ट्रिप लेनी है और इसे हम फोल्ड कर लेंगे। तो ये फोल्ड भी हो गया। अब जो जिप वाली साइड थी वहाँ से हम कॉर्नर पर जो कट किया है वहाँ से इसे अंदर जाने देंगे और फिर देखिए इसे हमें इस तरीके से सेंटर में रखना है एकदम, और फिर हम सिलाई करेंगे। इस तरीके से आपको कॉर्नर को फोल्ड करना है तो ये इस तरीके से सिलाई हो गई है। अब इसकी दूसरे साइड पर इस हैंडल को मतलब कि जो हमने स्ट्रिप ली है फोल्ड करके, उसे हम कॉर्नर बीच में सेंटर में सेट करके सिलाई कर लेंगे। अब बाकी के जो बचे हुए कॉर्नर है, उसे भी इस तरीके से आपको बीच से पकड़कर कपड़े को खींच लेना है और दोनों साइड पर इस तरीके से कॉर्नर को सेट करके यहाँ सिलाई कर लेनी है। अब यहाँ पर भी जैसे साइड में किया था, वैसे ही सभी कॉर्नर पर हम स्ट्रिप अटैच करके पैक कर लेंगे। बस तो ये हो गया। राइट साइड पर इसे टर्न कर लीजिए। तो ये हमारा ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो चुका है। सो गाइस सोफा कवर का इस्तेमाल करके आप इस तरीके का बहुत ही प्यारा सा और यूज़फुल DIY बना सकते हैं। मैंने ये छोटा सा बनाया है। आप दो जो सोफा कवर थे उसे ज्वाइंट करके बड़ा भी बना सकते हैं। बेडशीट, साड़ियाँ वगैरह आप स्टोर करके रख सकते हैं। ये छोटा सा है तो मैंने इसके अंदर लैंगिंग रखी हुई है। आप जो भी रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। सो गाइस कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो कमेंट ज़रूर करना। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत।